मैं हूं Abhishek Bareth और आप देख रहे हैं Dhamchik। चिटफंड घोटालों की जांच के सिलसिले में कोलकाता के पुलिस आयुक्त राजीव कुमार से CBI पूछताछ वाले घटनाक्रम में नाटकीय अंदाज में नरेंद्र मोदी सरकार और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी आमने सामने आ गए हैं। केंद्र सरकार और ममता बनर्जी का ये टकराव अब तूल पकड़ चुका है और एक तरह से संवैधानिक टकराव की स्थिति भी देखने को मिल रही है। हमें भरोसा है कि आपने तमाम जानकारियों को टीवी चैनल्स और गूगल पर धड़ाधड़ अपलोड की जा रही वेबसाइट स्टोरीज के माध्यम से भी पढ़ लिया होगा, पर हम आपको इस घटनाक्रम के सभी पक्षों को एक एक करके अब समझाएंगे। सबसे पहले आप समझिए कि जिस वजह से ये हंगामा हुआ है वो धक्कम पेल कहाँ से शुरू हुई थी। शनिवार को CBI के अधिकारियों ने कहा था कि चिटफंड घोटालों की जांच के चलते पुलिस आयुक्त राजीव कुमार लापता हैं और बार-बार समन भेजने के बाद भी उन्होंने CBI को कोई जवाब नहीं दिया है, मतलब वो जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं। CBI के एक प्रवक्ता ने ये भी कहा था कि उनकी तलाश जो है वो जारी है। रविवार सुबह पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने इस पर ट्वीट करके एक प्रतिक्रिया दी और कहा, भाजपा बदले की राजनीति कर रही है और इस तरह के आरोप लगाते हुए दीदी ने राजीव कुमार को भी दुनिया के सबसे बेहतरीन अधिकारियों में से एक बताया था। फिर कोलकाता पुलिस का एक बयान आया जिसमें CBI के सभी आरोपों को उन्होंने निराधार बताया और शाम होते होते ममता सरकार और पुलिस प्रशासन अपनी तैयारियों में मुस्तैद नजर आने लगे। पुलिस आयुक्त राजीव कुमार के घर के बाहर भारी तादाद में पुलिस के जवानों और अधिकारियों की तैनाती कर दी गई। CBI भी पूरी तरह से तैयार नजर आई और इस टकराव की स्थिति के बावजूद पुलिस आयुक्त के आवास पर पहुंची। टकराव के लिए तैयार पुलिस अधिकारियों ने CBI को बिना इजाजत घर में जाने की बात को लेकर टोका, लेकिन CBI ने इस बात पर ऐतराज जताते हुए अपनी कार्यवाही को आगे बढ़ाना चाहा और यहीं पर CBI और पुलिस के बीच धक्का मुक्की हुई। देश के इतिहास में CBI के साथ ये दुर्लभतम हादसा हुआ। सभी अधिकारियों को पुलिस ने अरेस्ट कर जबरन गाड़ियों में भरा और फिर थाने ले गई। हालांकि पुलिस बढ़ते हुए दबाव को झेलने में नाकाम रही और तीन घंटों में इन सब अधिकारियों को पुलिस को वापस छोड़ना पड़ा। हालांकि 10 मई 2014 में भी सुप्रीम कोर्ट ने आदेश देकर चिटफंड स्कैम की जांच के आदेश दिए थे, लेकिन पहली बार किसी स्टेट ने CBI की जांच में बाधा उत्पन्न की है।
अब आप जानें कि राजीव कुमार जो कि पुलिस आयुक्त हैं, CBI उनके पीछे क्यों पड़ी है और राजीव कुमार का पूरा किस्सा क्या है। पर उससे पहले शारदा चिटफंड घोटाले को समझिए। ये घोटाला जो है वो चालीस हजार करोड़ रुपए का देश के सबसे बड़े चिटफंड स्कैम में से एक है। इस चिटफंड स्कैम में 10 लाख लोगों के पैसे, 34 गुना ज़्यादा पैसे वापसी के नाम पर लिए गए थे। पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और असम के लोग इस चिटफंड स्कैम के सबसे बड़े शिकार बने। इस स्कैम में कई बड़े राजनेताओं और राजनीतिक दलों के नाम भी सामने आए थे। 10 मई 2014 को सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की जांच के आदेश दिए थे। कभी ममता बनर्जी राजीव कुमार के बेहद खिलाफ रही हैं और देखते देखते राजीव उनके सबसे करीबी माने जाने लगे। 2016 में राजीव कोलकाता के पुलिस कमिश्नर बने थे और राजीव उन्नीस सौ नवासी बैच के आईपीएस अफसर हैं। सन 2013 में शारदा और रोज वैली चिटफंड की जांच के लिए बनाई गई एसआईटी के वो चीफ रहे हैं। 2014 में सरकार में आई बीजेपी ने इस मामले से अपनी सियासत को भी साधने की कोशिश की है। लगातार ममता बनर्जी के खिलाफ मुस्लिम समर्थक बताकर कार्ड खेल रही बीजेपी बंगाल में अपनी जमीन को तैयार करने में सफल भी रही है और बीजेपी इस वक्त पश्चिम बंगाल में सियासी समीकरणों में नंबर वन मानी जा रही है। बीजेपी ने ममता के करीबी राजीव पर आरोप लगाया कि राजीव जांच की गति को धीमा कर रहे हैं और उन्होंने सबूतों से भी छेड़छाड़ की है। CBI अब इन्हीं सब आरोपों की जांच को लेकर राजीव कुमार को अरेस्ट करने पहुंची थी। बाद में उन्हें हिरासत में लिया भी गया और कुछ समय में छोड़ भी दिया गया। नब्बे के दशक में बेहद चर्चित हुए राजीव ने कई अपराधियों को टेक्नोलॉजी की मदद से पकड़ा था और पश्चिम बंगाल में कोयला माफिया के खिलाफ मुहिम चलाने वाले राजीव ही थे। ममता बनर्जी तो रविवार रात से उनके समर्थन में धरने पर बैठी हैं और उन्होंने ही एक बार राजीव पर फोन रिकॉर्ड करने का एक आरोप लगाया था। ममता सरकार ने पहले शारदा और रोज वैली स्कैम विशेष जांच दल एसआईटी को इसकी जांच सौंपी थी और राजीव इसके मुखिया थे। 2014 में कोर्ट ने CBI को मामले की जांच सौंपी थी और CBI ने राजीव पर आरोप लगाए थे कि राजीव ने अहम दस्तावेज, पेनड्राइव्स, लैपटॉप और मोबाइल फ़ोन उन्हें नहीं सौंपे थे। शारदा स्कैम चालीस हज़ार करोड़ तो रोज वैली स्कैम सत्रह हज़ार करोड़ के चिटफंड घोटाले थे। CBI के मुताबिक दोनों ही घोटालों में टीएमसी यानी सत्ताधारी तृणमूल कांग्रेस के लिंक पाए गए हैं, जिनकी सुप्रीमो ममता बनर्जी हैं। लोकसभा चुनाव से पहले मामले का इस तरह से उछलना ममता की कमजोर होती सियासी जमीन को और कमजोर कर सकता है। अब इसी बात को लेकर ममता बनर्जी राजीव कुमार के समर्थन में कोलकाता मेट्रो सिनेमा के सामने धरने पर बैठ गई हैं। ममता इससे पहले 11 साल पहले मुख्यमंत्री बनने से पहले भी इसी जगह धरने पर बैठी थी।
ममता ने कहा है कि अमित शाह और मोदी बंगाल में तख्ता पलट करना चाहते हैं, जबकि बीजेपी ने इस प्रकरण में ममता के खिलाफ राज्य की मशीनरी के दुरुपयोग का इल्जाम लगाया है और कांग्रेस सहित कई दल ममता बनर्जी के समर्थन में आ गए हैं। अब तक के पूरे अपडेट्स ये हैं कि CBI मामले में सर्वोच्च न्यायालय चली गई है और राजीव पर सबूत नष्ट करने और न्यायालय की अवमानना के आरोप लगाए हैं। जस्टिस गोगोई ने भी CBI को राहत देते हुए कहा है कि इस मामले में किसी भी तरह की हेरफेर में संलिप्त पाए जाने की स्थिति में कोर्ट राजीव पर कड़ी कार्रवाई करेगा। इस मामले की जो भी अपडेट्स हमारे पास में आएंगी वो Dhamchik के माध्यम से हम आप तक पहुंचाएंगे।